दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में एक और बिग अपडेट, एक और यूटीबी भर्ती की जानकारी, एक और ज़िले से यूटीबी नर्सिंग पैरामेडिकल और चिकित्सा अधिकारी भर्ती का नोटिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान में जो चिकित्सा विभाग है इस वक्त बम्पर वैकेंसीज निकाल रहा है। चाहे परमानेंट भर्तियों की बात करें, चाहे एनएचएम की भर्तियों की बात करें और चाहे यूटीबी अर्थात अर्जेंट टेम्पररी बेसिस भर्तियों की बात करें, तो कुल मिलाकर के राजस्थान के चिकित्सा विभाग के लाखों युवाओं के लिए शानदार अवसर मिल रहे हैं। तो एक और ज़िले ने यूटीबी नर्सिंग पैरामेडिकल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसमें साथियों नर्सिंग ऑफिसर, एएनएम और डॉक्टर्स के पद शामिल हैं। गूगल फॉर्म से आप लोगों को फॉर्म भरना होगा, यानी कि आप अपने मोबाइल से ही भर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा भी किस तरीके से फॉर्म भरना है गूगल लिंक के माध्यम से। जो लिंक है फॉर्म का गूगल का, वो आपको कहाँ मिलेगा? वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। सबसे कहूँगा कि टेलीग्राम को RNS nursing news टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। चाहे आप एमबीबीएस हैं, चाहे आप आयुर्वेद के हैं, यूनानी, होम्योपैथी, ए टू जेड किसी भी चिकित्सा और आयुर्वेद कैडर के हैं, तो आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है नर्सिंग वाला, उसे ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ से हर एक अपडेट मिल जाएगी आप लोगों को, चाहे वीडियो के माध्यम से मिले, चाहे किसी भी तरीके से आप लोगों को अपडेट मिलती रहेगी। तो आइए दोस्तों बताते हैं आप लोगों को <clears throat> कि ये जो भर्ती है इसका फॉर्म आपको कैसे भरना है, कुल पदों की संख्या क्या है क्या नहीं है। देखिए सीएमएचओ राजसमंद, कल ये नोटिफिकेशन आ गया था साथियों। समय अभाव बहुत रहता है इसलिए जानकारी थोड़ा लेट मिलेगी। सात तारीख तक की बात, उसके बाद तो सभी को सबसे पहले अपडेट बताएंगे। <clears throat> और अपना भी ये वीडियो जो है आप बहुत यूट्यूब चैनल से बिल्कुल अलग होगा। देखिए साथियों, ये वैकेंसी निकाली गई है राजसमंद से, सीएमएचओ राजसमंद। अब इसका जो फॉर्म है आप लोगों को गूगल से भरना है, यानी कि एक लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा आप लोगों को टेलीग्राम पर। वहाँ से आप लोग क्या करेंगे, उस लिंक पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद आप लोगों को कुछ बेसिक से डिटेल्स हैं वो भरनी होंगी और उसके बाद उसे सबमिट करना होगा। सब कुछ बताने वाला हूँ। तो इस राजसमंद के फोरम की जो डेट है साथियों, सात अगस्त है। कितनी है? सात अगस्त। ठीक है, डेट का याद रखिए, सात अगस्त लास्ट डेट है। और इसमें आप लोगों को कब तक रखा जाएगा? इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस या फिर नियमित कर्मचारी यानी कि कोई परमानेंट कर्मचारी आ जाते हैं तब तक। ठीक है, भर्तियां नर्सिंग और पैरामेडिकल की पूरी होती हैं तो उससे पहले इकतीस मार्च 2024 से पहले हटा दिया जाएगा, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। इसके अलावा साथियों इस भर्ती में बोनस अंक भी दिए जाएंगे। ठीक है, बोनस अंक दिए जाएंगे। जो गूगल का फॉर्म है उसमें इस बात को मेंशन किया गया है। ठीक है, आगे दिखा देते हैं वो भी चीज़ें। और इसमें रोस्टर और आरक्षण, यानी कि मान लीजिए पचास पद हैं तो पचास पदों का ऐसे नहीं है भाई किसी एक कैटेगरी को दे दिया जाएगा। S C, S T, O B C, M B C, P H, widow, divorce, उन सब में बांट करके इसे पूरा कराया जाएगा। ठीक है, तो आरक्षण भी लागू होगा।
बोनस अंक भी दिए जाएंगे। और पेमेंट की मैं बात करूं साथियों तो जो तीन जुलाई का कार्मिक विभाग का जो नोटिफिकेशन है उसके अनुसार तो सैंतीस हज़ार आठ सौ यहाँ पर मिलेगा जीएनएम को, नर्सिंग ऑफिसर को ये पेमेंट है। एएनएम की मैं बात कर लूँ तो एएनएम को मिलेगा साथियों छब्बीस हज़ार तीन सौ रुपये हर महीना, ठीक है। और डॉक्टर्स की मैं बात करूँ एमओ की तो छप्पन हज़ार सौ, ठीक है साथियों, ठीक है। एमओ मेडिकल ऑफिसर को छप्पन हज़ार सौ पर मंथ दिए जाएंगे। अब सात अगस्त तक आप लोग फॉर्म भरें। अब ये जो राजसमंद का फॉर्म है साथियों, इसमें सबसे पहले तो स्थानीय अभ्यर्थियों को वरीयता दी जाएगी। स्थानीय से मतलब है जिस ज़िले से ये वैकेंसी निकले उस ज़िले के लोगों को, तो राजसमंद के पहले लोग लिए जाएंगे, उसके बाद ये अन्य जो ज़िले हैं राजस्थान के उन लोगों को भी ले सकते हैं, लेकिन सबसे पहले प्रायोरिटी मिलेगी यहाँ पर राजसमंद को। फॉर्म तो कोई भी भर सकता है, देखिए फॉर्म भरने के लिए मैं मना नहीं करूँगा, कोई भी भर सकता है, लेकिन प्राथमिकता मिलेगी राजसमंद के मूल निवासियों को, ठीक है साथियों। एक <clears throat> और चीज़ जो योग्यता है आप लोगों की, उसमें आवेदन की अंतिम तिथि तक रजिस्टर्ड होना आवश्यक है। अब देखिए चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, इसमें लो आप लोगों का जो परसेंटेज जोड़ेंगे, ठीक है, बारहवीं का और जीएनएम बीएससी का, टेंथ ट्वेल्थ एएनएम का जोड़ेंगे, ठीक है, जिसने टेंथ से कर के उसका टेंथ से, जिन्होंने ट्वेल्थ से कर के उसका ट्वेल्थ से, ठीक है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि टेंथ के बेसिस पर ही एएनएम को भी लगाया जाए यूटीबी में, ठीक है। ये जो कमेटी है सीएमएचओ की वो तय करेगी, ठीक है। तीसरी बात, यहाँ पर ये योग्यताएं हैं, तो योग्यता आप सबको पता है क्या क्या है। एमबीबीएस और आरएमसी काउंसिल का रजिस्ट्रेशन, चिकित्सा अधिकारी के लिए जीएनएम के लिए जीएनएम बीएससी और आरएनसी का रजिस्ट्रेशन, और एएनएम के लिए एएनएम का डिप्लोमा प्लस आरएनसी का रजिस्ट्रेशन बी ग्रेड नर्स का। तो ये योग्यताएं हैं, ठीक है साथियों। और किस तरीके से फॉर्म होगा, ऐसे सबसे पहले ये आएगा तो यहाँ पर यस कर देना, अगर आप राजस्थान के मूल निवासी नहीं हैं तो नो कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को पोस्ट पर टैग करना इस गोले में, ठीक है। ऐसे डॉक्टर हैं तो डॉक्टर पर टैप कर दीजिए, जीएनएम है तो जीएनएम पे, एएनएम है तो एएनएम पे। उसके बाद यहाँ पर आपको नाम भरना है, यहाँ पर टाइपिंग करनी है जैसे, ठीक है, मैं मेरा भर के ऐसे इस तरीके से भरना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फादर नेम भरना है, ठीक है, ये यहाँ पर भर सकते हो। उसके बाद क्या करना साथियों, सेक्स यानी कि आप लोगों का लिंग क्या है, मेल फीमेल या अदर्स, ठीक है, इस पर टैप कर लीजिएगा, इसे भर देना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, यहाँ से ये, ये जो दिख रहा है आप लोगों को, यहाँ से टैप करोगे तो आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, सेलेक्ट कर लेना और हो जाएगा। उसके बाद आपको कैटेगरी फिल करनी है, ठीक है, जैसे एमबीसी है तो एमबीसी पर टैप कर दो, एस सी एस टी। अगर आप लोग इनमें से हैं, P H, widow, divorce, sports, ex army, तो इनमें से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं कोई भी आप, ठीक है। यहाँ पर राइट का टिक कर देना सिर्फ, ठीक है। होम डिस्ट्रिक्ट आपको भरना है, यहाँ पर आंसर लिखना है, राजसमंद लिखना है, ठीक है, गृह जिला जिसका जो है वो भर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद परमानेंट एड्रेस, यहाँ पर आपका गांव, सिटी, कस्बा जो भी है, तहसील, पिन कोड सब। यहाँ पर मोबाइल नंबर आप लोगों को लिख देने हैं, आपके जो भी मोबाइल नंबर हैं वो। उसके बाद दूसरा मोबाइल नंबर भी आप लोग दे सकते हैं, ठीक है, यहाँ से। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। दसवीं आपने कौन से बोर्ड से पास की, आरबीएसई का मतलब राजस्थान बोर्ड, सीबीएसई का मतलब है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, सीबीएसई दिल्ली। अदर से की है पंजाब, गुजरात, हरियाणा, तो अदर में आप लोग यहाँ पे टैप करेंगे, ठीक है। किसी ने अन्य स्टेट से की है सीबीएसई के अलावा और आरबीएसई के अलावा, तो अदर पे टैप करेंगे। अगला टेंथ कब पास किया यहाँ पर भर देना है, ठीक है, इस किसी ने 2006 में किया। उसके बाद टेंथ की परसेंटेज यहाँ पर भर देनी है, जैसे किसी के छप्पन परसेंट वो भर देनी है। उसके बाद क्या करना है, ट्वेल्थ कौन से बोर्ड से पास की वो भरनी है साथियों इसमें, ठीक है। और वो उसके बाद कब पास की, मान लीजिए आप लोगों ने 2012 में पास की ट्वेल्थ, यहाँ पे यहाँ पर लिखना है, ठीक है। ट्वेल्थ की परसेंटेज भर देनी है, जैसे सेवेंटी किसी की है तो सेवेंटी परसेंट लिख देना है। डिग्री डिप्लोमा कौन से से हैं आप लोग, ए एन एम का है तो ए एन एम पे टैप कर दीजिएगा, G N M B S C है तो G N M B S C पे, और एम बी बी एस है तो एम बी बी एस पे। उसके बाद क्या है कि ए एन एम है तो ए एन एम के फर्स्ट ईयर में कितने नंबर थे आप लोगों के, कितने थे, जैसे मान लीजिए छः सौ नंबर थे, ठीक है। सेकेंड ईयर का भर देना है यहाँ पर। किसी की अट्ठारह महीने की है तो आप लोग जो छः आठ महीने वाला जो है, छः महीने वाला, वो यहाँ पर भर दीजिएगा इंटर्नशिप वगैरह के। ए एन एम का टोटल कितना आया वो भर देना है, टोटल परसेंटेज, जैसे किसी की सड़सठ बन रही है, सड़सठ आप लोग के यहाँ भर देनी है दोनों के जोड़ के। इसी तरीके से G N M B S C का करना है सेकेंड ईयर और third year G N M B S C. किसी ने तीन साल की G N M B S C करी तो फोर्थ ईयर में आप लोग खाली छोड़ सकते हैं, ठीक है ना। किसी ने तीन साल की जी एन एम कर रखी है तो थर्ड ईयर में भरने के बाद फोर्थ ईयर वाला जो कॉलम है G N M B S C उसे खाली छोड़ सकते हैं। बी एस सी नर्सिंग को चारों कॉलम भरने होंगे, ठीक है। और किसी की अगर यहाँ पर साढ़े तीन साल वाली इंटर्नशिप के साथ जो है जी एन एम है तो वो यहाँ पर फोर्थ ईयर के कॉलम का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को अपनी जी एन एम की इंटर्नशिप की जो परसेंटेज है वो दिखा देनी है, ठीक है साथियों, ठीक है ना। अगला यहाँ पर total percentage G N M B S C कितनी बन रही है वो भर देनी है। उसके बाद आता है डॉक्टर्स का number, M B B S first year second year कितने कितने परसेंटेज बन रहे थे, ठीक है। यहाँ पर परसेंटेज भरनी है अलग अलग ईयर्स की, और M B B S final year percent कितनी थी, और उसके बाद एम बी बी एस का टोटल जो परसेंटेज कितना था। एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो यहाँ पे यस करना है, ठीक है साथियों, और नो है तो नो कर देना है, ठीक है ना। यस और नो करना है एक्सपीरियंस में, यस करना है जिनके पास है, जिनके पास नहीं है वो नो एक्सपीरियंस पे टैप करेंगे, इसको छोड़ना है आपको, ठीक है। जिनके पास है वो उस पर यस पे क्लिक करेंगे, जिनके पास नहीं है उनको नो एक्सपीरियंस। अब एक्सपीरियंस में भी किस किस का है देखिए, किस किस का है वो आप लोग देखें।
अगर आप लोग सी एच ए लगे हुए थे कहीं पे तो सी एच ए पे टैप कर देना, एन जी ओ के माध्यम से लगे थे एन जी ओ पे टैप कर देना, प्लेसमेंट के माध्यम से लगे थे तो प्लेसमेंट यानी ठेकेदार का कर देना, यूटीबी का है तो यूटीबी पे कर देना, कॉन्ट्रेक्चुअल है तो कॉन्ट्रेक्चुअल का कर देना, ठीक है। 108 है तो 108 का, और यहाँ पे नो अगर नहीं है तो नो एक्सपीरियंस। किसी के पास नहीं हो नहीं है तो आप लोगों को यहाँ पर नो वाला लास्ट कॉलम है उस पर टैप करना है साथियों, ठीक है। एनजीओ से मतलब पीपीपी मोड, ठीक है ना, ये आप लोग ध्यान रखिए। कभी ये सोचो कि मतलब पीपीपी मोड पे अब मैं क्या भरूँ, प्लेसमेंट का अर्थ है ठेकेदार, क्या ठेकेदार, ठीक है साथियों। 108 का तो भर ही दोगे। कॉन्ट्रेक्चुअल संविदा कर्मी ये अलग से दिया गया इन्होंने, पता नहीं क्या ये। अब आगे बाद एक्सपीरियंस कितने दिन का है आपके पास, एक साल का, दो साल का, तीन साल का, वो टाइप करना है, ठीक है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन जो नंबर है वो यहाँ पर भरने हैं आप लोगों के संबंधित नर्सिंग काउंसिल के, राजस्थान मेडिकल काउंसिल के। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन की डेट यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। रजिस्ट्रेशन की डेट जैसे मान लीजिए किसी का 21 दिसंबर से 2000 मतलब 20 को हुआ रजिस्ट्रेशन, और अब मान लें उसकी 31 दिसंबर 2025 वो है एंडिंग डेट, तो वो यहाँ से टैप हो जाएगी, ठीक है। जब इन पे ये दिख रहा है आप लोगों को, यहाँ पे जब आप लोग टैप करेंगे तो आप लोगों को कैलेंडर खुलेगा। कैलेंडर में ईयर सेलेक्ट कर लेना, डेट सेलेक्ट कर लेना, मंथ सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। और उसके बाद डिक्लेरेशन, यहाँ पर आपको यस का टिक करना है, ठीक है। और यस के टिक करने के बाद एक copy of your response will be emailed, ठीक है। तो जैसे आप लोग फॉर्म भरेंगे उसके बाद ये यहाँ पर ये सबमिट का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लियर फॉर्म पे नहीं करना आप लोगों को, नहीं तो जो सारा भरा था वो सारा चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबमिट का जो बटन है फिर से दिखा दे रहे हैं, इस सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर दोगे तो आप लोगों का फॉर्म चला जाएगा। फिर आपको वापसी में एक बैक ईमेल प्राप्त होगी। क्या होगी? बैक ईमेल, ठीक है। या फिर क्या करना, ठीक है, दूसरा तरीका बता देता हूँ। सबमिट तक जाने के बाद इसे सबमिट मत करना थोड़ी देर के लिए, फिर आपने जो जो डिटेल्स भरी है ना उसका स्क्रीनशॉट कर लेना, जिस तरीके से मैंने लिया हुआ है ऐसे स्क्रीनशॉट कर लेना आप लोग सारे, ठीक है, ताकि बाद में कभी ये कहो कि मैंने गूगल का फॉर्म भरा मेरे पास है नहीं, तो फिर ये मांगेंगे आपसे। तो इसे क्या करना है, आप लोगों को पूरा स्क्रीनशॉट कर लेना है अच्छे से, ठीक है, सारी डिटेल्स जो आ जाए। उसके बाद फिर आप लोग इसको भरना, और आपकी ईमेल पर भी वैसे आ जाएगा, लेकिन कोई अगर नहीं करना चाहे तो वो है, ठीक है साथियों। अब इसमें बात कर लेते हैं कि इसमें पोस्ट जो है नहीं बताई गई है, क्या पोस्ट नहीं बताई गई है, कितने पद हैं भाई, ठीक है ना। तो वो यही जाने, जितने भी होंगे वो आप लोगों को बता देंगे। फिलहाल इसमें पोस्ट का जिक्र नहीं किया गया है। पेमेंट एज वही है जो नर्सिंग भर्तियों में मांगी गई थी, एमबीबीएस में मांगी गई थी, एज ऊज सब कुछ वही है। एक एक दो हज़ार चौबीस को गणना करी जाएगी, वो सारी की सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये जानकारी है साथियों आप लोगों के लिए। सात अगस्त तक फॉर्म भरा जा सकता है। फॉर्म भर कर के भी बता दिया मैंने कहाँ पे क्या भरना है, वो भी बता दिया। अब इससे बेहतर शायद मुझे नहीं लगता कोई यूट्यूब पे बताता होगा, ठीक है। और बताता है तो बहुत अच्छी बात है, उनको भी आप लोग फॉलो करके रखिए। और धन्यवाद दोस्तों। ये जो गूगल लिंक है ठीक है, गूगल लिंक जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा। ठीक है, सभी भाई बहनों को बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि थोड़ा सा समय लग जाता है मुझे आजकल वीडियो बनाने में, लेकिन सबसे बेहतर बताते हैं आप लोगों को सबसे शानदार तरीके से पूरा का पूरा फॉर्म भर करके भर दीजिएगा। एक और चीज़ यहाँ पर जो मेरे को कन्फ्यूजन सा आया था, यहाँ पर एक्सपीरियंस मान लो सी एच ए के किसी भी अभ्यर्थी को एक साल का एक्सपीरियंस नहीं था, तो आप लोग क्या कर लीजिएगा, यहाँ पर वन ईयर पर ही टैप कर दीजिएगा, भले आपने आठ दस महीने किया हो लेकिन वन ईयर पर कर लेना, बाकी वो लोग जानेंगे बाहर, ठीक है ना। वन ईयर पे आप टैप कर देना सी एच ए वाले, जो और जिनके एक दो से तीन साल हो रखे हैं वो अपना एक दो तीन जो भी कर लेना। बाकी सी एच ए वाले क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों को एक साल पे टैप कर देना है, क्योंकि इसमें और कॉलम है नहीं, ये सिर्फ उन्होंने एक दो तीन साल का करा है। अगर आप नो करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा आप लोग को, इसलिए आप लोग एक साल वाले कॉलम पे टैप कर देना, ठीक है। क्योंकि मुझे लगा कि कन्फ्यूजन करेगा, निश्चित तौर पर सवाल होते वीडियो में, तो अब नहीं होंगे, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी, भर दीजिए फॉर्म की जो डेट है सात अगस्त है, कितने पद हैं ये नहीं बताया गया, वो वो जाने, जो भी होगा ये है। और सभी ज़िलों के भर सकते हैं वैसे तो, और मैं तो ये कहूँगा इसमें कुछ मांगा तो जा है नहीं रहा ना, कोई कागज़ मांग रहे कि भाई वो अपलोड करना है वैसा ऐसा कुछ नहीं मांग रहे, तो भाई मन करे इंस्टाग्राम के चार रील देखते हो, इतना सा समय लगेगा तीस तीस सेकंड वाली, तो आप लोग भर दीजिएगा इसे भी, ठीक है, जिसे ये भी रहे कि चलो यार फॉर्म तो भर दिया था, ठीक है। ये संतुष्टि के लिए बता रहा हूँ, किसी को ये करे मन करे कि यार हमारा नंबर आए तो भर करके देख लेना, बाकी कोई बात है नहीं। धन्यवाद दोस्तों, टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए, इंस्टा पर भी फॉलो कर लीजिए, और आप ट्विटर पर हैं तो ट्विटर पर भी फॉलो कर लीजिए, साथ ही वेबसाइट को विजिट कर लीजिए W W dot R N S education news dot com. धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।